स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन एक्सरसाइज 1.3 से है। क्वेश्चन है, you know that one by seven equals to zero point one four two eight five seven bar. ये वन बाई सेवन की वैल्यू है जो सिक्स प्लेसेस के बाद after six places of decimal repeat कर रही है। Can you predict what is the decimal expansion of two by seven, three by seven, four by seven, five by seven, six by seven without actually doing the long division? If so how? तो देखिए, हमें ये वन बाई सेवन गिवन है, तो अगर हम वन बाई सेवन, क्योंकि हमारे पास वन बाई सेवन है, तो टू बाई सेवन जो हमारे पास आएगा वो आएगा two into one by seven. तो वन बाई सेवन की वैल्यू गिवन है, उसको टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। इसी तरह से three into one by seven करेंगे तो थ्री बाई सेवन की वैल्यू आ जाएगी। तो फोर बाई सेवन, ये सारी वैल्यूज हम इसी तरह से कैलकुलेट कर लेंगे। तो ये वन बाई सेवन की वैल्यू हमें गिवन है, तो जैसे मैंने आपको बताया टू बाई सेवन को लिखेंगे two into one by seven, two into zero point one four two eight five seven, two से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारे पास आंसर आएगा zero point two eight five seven one four, और ये भी रिपीट करेगा, तो ये यहाँ पे भी हम इसको बाहर लिख देंगे, तो ये इसका आंसर हो गया। इस तरह से थ्री का आएगा three into one by seven, तो three into zero point one four two eight five seven, इसको जब हम मल्टीप्लाई करेंगे थ्री के साथ तो ये आ जाएगा zero point four two eight five seven one bar. तो सिंपल है कि जो भी नंबर है वन बाई सेवन उसको two three four five six से मल्टीप्लाई करते जाएं, आपके पास आंसर आए। इसी तरह से हम इसको फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे zero point one four two eight five seven, तो ये हमारे पास आएगा zero point five seven one four two eight bar के साथ। ये फाइव के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे one four two eight five seven, तो ये हमारे पास आएगा zero point seven one four two eight five bar. और सिक्स के साथ आएगा six into zero point one four two eight five seven, जो आंसर आएगा zero point eight five seven one four two. तो ये, ये बिना, बिना डिवीजन के, हमने डिवाइड नहीं किया, सिंपल हमने ये वन बाई सेवन जो हमें वैल्यू गिवन थी बस वही कोई उसी को यूज़ करके ये सारे आंसर्स हमने निकाल लिए। Thank you.